y equal to cos square x square find dy by dx तो यहाँ पर पहले हम इसको लिख पाएंगे y equal to cos x square और इसका whole square यह जो square था उसको बाहर लिख दिया गया है और अब यहाँ से put करेंगे x square is equal to t ठीक है तो अब यह जो cos x square था यह बन जाएगा cos t ठीक है और ऐसे ही cos t जो है cos t को मान लेते हैं u ठीक है तो अब यह सब बैलो अगर इसमें रखा जाए तो y equal to क्या बनेगा देखो y equal to cos और x square को t मान गया है तो यह cos t का square हो जाएगा और cos t किसके बराबर है u के तो यह y equal to आ जाएगा u square ठीक है अब y u square है और ऐसे ही t देखो t का मान x square है और जो u है u is equal to है cos t के बराबर ठीक है अब इन सब का अलग अलग differentiation करेंगे जैसे कि y का u के respect में, t का x के respect में और u का t के respect में ठीक है x के respect में 2x का, sorry x square का ओकलन 2x हो जाएगा और ऐसे ही du, du upon में dt ये निकालेंगे cos t का हो जाता है, minus का sin t ठीक है और अब हमें निकालना क्या था है, यहाँ पर d y y dx ये find करना है, है न, तो इसी को हम ऐसे लिख पाएंगे d y y du into में du upon में dt और into में dt upon में dx है न, यहाँ से देखो तो du, du cancel हो जाएगा, dt, dt कैंसल हो जाएगा d y y dx लिखा हुआ है, और अब ऐसा करने से क्या हो, d y y du हमने निकाला यहाँ पर, 2u है, into में du upon dt, du upon में dt ये minus का है, sin t, sin t माइनस आगे लिख देते हैं, और into में dt upon dx ये 2x के बराबर है, ठीक है, अब इन सब को solve किया जाएगा, तो 2 और 2 का multiply हो जाएगा, minus का यहाँ 4, u है, u को लिखा जा सकता है, cos t, cos t और ये है, sin t, और into में x है अभी, है न, और अब यहाँ से देखो, तो अगर हम इसमें से 1 to, इसको देते हैं, 2 cos t, sin t, तो ये बन जाएगा, तो ये बन जाएगा, minus का 2, sin 2 t, और into में x, ठीक है, और final में अब यहाँ पे लिख देते हैं, dyy, dx is equal to minus का 2, और x है, ये वाला, और इसके बाद है, sin 2, t है, और t की value क्या है, x square, ठीक है, तो ये इसका final answer है,